एक simple Paper Airplane बनाने के लिए paper के एक टुकड़े को लंबाई के हिसाब से आधा मोड़ लें, फिर उसे खोलें और सबसे ऊपर के दो कोनों को बीच में से मोड़ लें। इसके बाद एंगल वाली किनारों और क्रीज के बीच में करीब एक सेंटीमीटर की जगह छोड़ते हुए आपने अभी जो एंगल वाली किनार बनाई है, उन्हें सेंटर की तरफ़ मोड़ दें। एक छोटे इन्वर्टेड ट्रायंगल को लाते हुए आपकी ओरिजिनल सेंटर लाइन को मोड़ें। अब एंगल वाली किनारों को अपनी जगह पर लॉक करने के लिए छोटे इन्वर्टेड ट्रायंगल को ऊपर की तरफ़ फोल्ड करें। फिर अपने प्लेन को पलटें और फिर विंग्स बनाने के लिए ऊपर के दो फ्लैप या साइड्स को मोड़ें। इसे सबसे नीचे वाली किनार से पकड़ें और फिर उसे उड़ने दें।